पूरा देश जानता है कि ब्रिज भूशन सिंग एक बहुत बड़ा गुंडा है जिसके उपर कई अपराधिक मामले पहले से ही दर्ज है ऐसे में देश की महिला पहलवान जिन्होंने देश के लिए बहुत बड़े बड़े मेडल जीते हैं वो सब सामने आती हैं और बताती हैं कि ब्रिज भूशन सिंग ने किस तरीके से उनके साथ यौन शोशन किया एक महीने तक वो सड़कों पर बैठी रही ग reproductive रही रोती रही चीकती रही चिलाती रही और दिल्ली पुलिस से माँ करती रही कि इस आदमी को अरेस्ट करो पर दिल्ली पुलिस ने ब्रिजभूशन सिंग को अरेस्ट नहीं करा उल्टा लड़कियों की ही विक्टिम शेमिंग जम के की गई अब दिल्ली पुलिस ने खुद चार्ची दायर करी है ब्रिजभूशन के खिलाफ जिसमें उसनों ने बताया है कि किस तरीके से ब्रिजभूशन ने लड़कियों के साथ सच में यौन शोशन किया था और इसको लेके काफी सारे पुखता सबूत भी दिल्ली पुलिस ने कोट में दायर करे तो मेरे दो सवाल है सबसे पहले तो दिल्ली पुलिस ये बताये कि जब उन्हें पता था कि ब्रिजभूशन ने लड़कियों के साथ यौन शोशन कराए तो उसको अरेस्ट क्यों नहीं करा गया और दूसरी बात मैं केंदर सरकार से सवाल पूछना चाती हूँ क्योंकि ब्रिजभूशन उनका ही MP है उनका ही सांसद है मैं ये जानना चाती हूँ कि कब तक ब्रिजभूशन जैसे गुंडे को केंदर सरकार सरक्षन देगी और बचाएगी क्यों उसके खिलाफ अभी तक कोई भी कारेवाही नहीं करी गई है ये बहुत जादा गलत है क्योंकि जिस आदमी की जगा जेल है अब वो संसद में बैठकर देश के कानून मनाएगा मैं ये जानना चाती हूँ कि क्या इसी तरीके से बेटी बचाई जाएगी और बेटियों को आगे बढ़ाया जाए कर दो